हालेलुया। yishu masih के जन्मदिन की पहले ही बहुत सालों से प्रोफेसियां हुई थी, भविष्यवाणियां हुई थी कि बैतलहम में एक जन्म लेगा और जो दुनिया का राजा कहलाएगा। बोलो हालेलुया, हालेलुया। एक हम भविष्यवाणी को देखते हैं, मीका की किताब 5 अध्याय उसका 2 वचन।
हे बैतलहम एप्राता, यदि तू ऐसा छोटा है कि यहूदा के हजारों में गिना नहीं जाता, तो भी तुझ में से मेरे लिए एक पुरुष निकलेगा जो इजरायलियों में प्रभुता करने वाला होगा, और उसका निकलना प्राचीन काल से वरन अनादि काल से होता आया है।
आमीन, हालेलुया, हालेलुया। लगभग yishu masih के जन्म से 500 साल पहले ये भविष्यवाणी हुई है। हालेलुया, कि एक बैतलहम से एक राजा निकलेगा और वो बहुत प्राचीन, मतलब वो ओल्ड है, पुराना है, वो आज की बात नहीं है, वो पहले ही बात हो चुकी है। बहुत नबियों ने बताया है उसके बारे में। और यीशु के जन्म के पहले 500 साल पहले जब भविष्यवाणी हो चुकी है कि वो एक पैदा होगा। Thank you Jesus. जो यहूदा में हजारों में गिना जाएगा, वो एक शख्स निकलेगा, मतलब वो यीशु की बात कर रहा है। जब यीशु का जन्म की भविष्यवाणी पूरी होनी थी, तो जब वो नासरत के शहर में रह रहे थे, तो भविष्यवाणी क्या हुई थी? बैतलहम के बारे में। बैतलहम की बात हो रही है, लेकिन माता मरियम और यूसुफ कहाँ है? नासरत में। और भविष्यवाणी बैतलहम की हुई है। Hallelujah, hallelujah. हम निकालेंगे लूका की किताब 2 अध्याय पहले वचन से पढ़ेंगे।
उन दिनों में अगुस्तुस कैसर की ओर से आज्ञा निकली कि सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब किफ्रिनियुस सीरिया का हाकिम था। सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए। अतः यूसुफ भी इसलिए कि वह दाऊद के घराने और वंश का था, गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाऊद के नगर बैतलहम को गया कि अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाए। उनके वहां रहते हुए उसके जनने के दिन पूरे हुए और वह अपना पहलौठा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेटकर चरनी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराय में जगह ना थी।
Hallelujah, hallelujah.
हुक्म निकला कि जनगणना करी जाएगी, सबकी गिनती होगी। और वो जो राजा था कैसर हेरोदेस, उन्होंने अपने दिमाग के मुताबिक प्रभु ने उनको इस्तेमाल किया। वो एक अपनी इकोनॉमी के लिए, इनकम टैक्स इकट्ठा करने के लिए, एक गिनती करने के लिए उन्होंने हुक्म निकाला। और ये हुक्म जो जनगणना होनी थी, ये अपने अपने शहरों में होनी थी जहाँ के वो निवासी थे। और भविष्यवाणी हुई थी कि वो बैतलहम में पैदा होगा, और ये कहाँ है? नासरत में। और प्रभु ने किसको इस्तेमाल किया? राजा को, क्योंकि भविष्यवाणी पूरे हुए नहीं रह सकती। और उसके दिमाग में डाला कि तू सबको बुला, और कैसे बुलाएगा, क्या प्लानिंग करनी है, ये सब वो खुदा जो स्वर्ग में जानता था कि भविष्यवाणी पूरी होगी और वो बैतलहम में पैदा होगा, वो नासरत में पैदा नहीं होगा। इसलिए उसको इस्तेमाल किया गया। जो खुदा की ओर से था, जो प्रभु की ओर से था, वो आसमान से उसको गाइड कर रहा था। उसके दिमाग को प्रभु ने अपने कब्जे में ले लिया। बोलो हालेलुया, हालेलुया। अब माता मरियम बोल सकते थे कि ये लास्ट टाइम है, मैं नहीं जा सकती इतनी दूर, मुझे बैतलहम में नहीं जाना, नासरत में ही रहना है। लेकिन वो भविष्यवाणी कैसे पूरी होनी थी, और वो कैसे भी करके वहां निकले और वो बैतलहम पहुंच गए। बोलो हालेलुया, हालेलुया। जो रोमिक सरकार का सबसे ताकतवर इंसान, उसने आज्ञा दी और उसने सबको बोला कि जनगणना करनी है, गिनती करनी है, और अपने अपने शहर में आके अपना नाम लिखवाओ। बोलो हालेलुया। और माता मरियम आ गए और वहाँ बैतलहम में पहुँच गए और टाइम आ गया। और उन्होंने कहाँ जन्म दिया? एक जहाँ जानवर को रखा जाता है, उनको सराय में कोई जगह ना मिली, कोई जगह नहीं मिली इस दुनिया में। आज हमें भी लोग रोकते हैं, टोकते हैं, ना यीशु को दिल में जगह देते हैं, ना इस संसार में जगह देते हैं। बोलो हालेलुया, हालेलुया। जब भी हम जगह लेने के लिए निकलते हैं, जब उनको पता चलता है कि ये चर्च के लिए जगह लेनी है, तो वो मना कर देते हैं। कोई हमें जगह देने के लिए तैयार नहीं है। बोलो हालेलुया, हालेलुया। ऐसे लोग बातें तो करते हैं, लेकिन दिल में जगह यीशु को नहीं देते।
भविष्यवाणी हुई बैतलहम में होंगे, वो देखो कहाँ, नासरत में। आज ऐसे ही यीशु हमारे लिए भी सब कुछ, जितनी भविष्यवाणियां हुई है वो प्रभु पूरे करेगा। जितने वचन हमारे लिए बाइबल में लिखे गए हैं, एक एक वचन पूरा होगा। चाहे आपका स्थान कैसा भी हो, कैसे भी परिस्थितियों में हो, जो प्रभु ने आपके लिए प्लानिंग रखी है वो पूरी होकर रहेगी आपके जीवन में। बोलो हालेलुया, हालेलुया। आप कहाँ भी हो, लेकिन प्रभु की मर्जी यदि आपके जीवन में पूरी होनी है तो वो एक स्थान से निकालकर आपको दूसरी जगह पे लेकर जाएगा। बोलो hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, धन्यवाद यीशु। उसको खुदा ने कंट्रोल किया कि राजा तू ऐसे कर, तू ऐसी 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 आज्ञा दे, और वो बच्चा कैसा बैतलहम में आएगा। ये देखो प्रभु की एक योजना हुई, क्योंकि वो 500 साल पहले भविष्यवाणियां हुई। दानियल ने भविष्यवाणियां की, दानियल ने सपना देखा, कितने लोगों ने yishu masih के आने के बारे में पहले ही लिख दिया। बोलो हालेलुया, हालेलुया। और वो शहर बैतलहम चुना गया था। और आज आपके लोकेशन क्या है, आप कहाँ रहते हैं? यदि आपकी लोकेशन रॉन्ग है तो प्रभु आपकी लोकेशन को ठीक करना जानता है। बोलो हालेलुया। आप जहां भी फंसे हो, आपको वो जगह अच्छी लग रही है, लेकिन आप बढ़ नहीं रहे, आप उस जगह को छोड़ नहीं रहे। आप घर छोड़ना चाहते हो लेकिन छोड़ नहीं रहे, दूसरी जगह जाना चाहते हो लेकिन मन नहीं कर रहा, क्योंकि प्रभु की योजना कुछ और है और आप उस स्थान को छोड़ना ही नहीं चाहते। बोलो हालेलुया। यदि माता मरियम ही कहती कि मैं नासरत में रहना है क्योंकि टाइम है, दर्द हो रहा है, बच्चे का जन्म का टाइम आ चुका है, लेकिन उन्होंने खुदा की मर्जी को पूरा किया और वो भविष्यवाणी भी पूरी होनी थी कि बैतलहम में वो पैदा होगा। बोलो hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, धन्यवाद यीशु। इसलिए यीशु ने कहा आसमान के और जमीन टल सकते हैं, लेकिन मेरा एक एक वचन कहा बिना पूरा हुए नहीं रहेगा। बोलो हालेलुया, हालेलुया। इसलिए आज दुनिया की स्पिरिट हमारे चर्च के खिलाफ आती है। दुनिया की स्पिरिट चर्च के खिलाफ है, लेकिन चर्च की स्पिरिट दुनिया के खिलाफ है। बोलो हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि वो चर्च के साथ मैच नहीं करती और दुनिया की बातें हमारे साथ मैच नहीं करती। इसलिए दुनिया यीशु को जगह देने से इनकार कर रही थी। कोई सराह नहीं मिली, कोई घर नहीं मिला।
आज हमें भी चर्च के लिए जगह चाहिए, प्रभु के भवन बनाने के लिए जगह चाहिए, और बोलते हैं आप चर्च का नाम मत लो, यदि चर्च का नाम लोगे तो आपको जगह नहीं मिलेगी। यीशु को भी नहीं जगह दी और हमें भी नहीं जगह दे रहे। बोलो हालेलुया। लेकिन हमारा पूरा विश्वास है कि जो यीशु के नाम को दबा रहे थे, यीशु जो दुनिया का नूर पैदा हुआ है उसको खत्म करने के लिए पहले से ही उन्होंने प्लानिंग की। जब यीशु का जन्म हुआ, ऐसी जगह को सिलेक्ट किया गया, ऐसी दुनिया को सिलेक्ट किया गया जिसने उसको ग्रहण नहीं किया, क्योंकि दुनिया अंधकार में थी और यीशु रोशनी थी। जो अंधकार में थे उन्होंने यीशु को पसंद ना किया, उन्होंने उनको स्वीकार ही ना किया। बोलो हालेलुया, हालेलुया। आज प्रभु का जन्म हमारे दिलों में होना चाहिए। अपने दिलों में जगह दो। पहले बहुत सारे लोग अपने दिलों में जगह नहीं देते, बाहर से बातें करते हैं, लेकिन वो भविष्यवाणियाँ, वो प्रार्थनाएं, वो जो आपके लिए पास्टर जी ने बोला है, जो चर्च में किया गया है, जो प्रार्थना किया गया है, वॉलंटियर ने किया है, प्रेयर वॉरियर ने किया है, वो पूरी होए बिना नहीं रहेगी। बोलो हालेलुया। एक एक वर्ड पूरा होगा। आप कहाँ भी हो, प्रभु आपको लेकर वहां आएगा जो स्थान प्रभु ने आपके लिए रखा है। बोलो हालेलुया। हम कहीं और रहते थे, कैसे भी प्रभु ने प्लानिंग किया और हमें जे मोहाली शहर दिया। बोलो हालेलुया। हम कहीं और रहते थे, 250 किलोमीटर दूर रहते थे, लेकिन जे क्या है, प्रभु की योजना। और इसमें प्रॉब्लम्स आएंगी, जगह नहीं मिलेगी, रोक टोक होगी, नुक्ताचीनी होगी, विरोध होगा, रोका जाएगा, निकाला जाएगा कि वापस चले जाओ। तो क्या प्रभु की योजना पूरी नहीं हुई? हमारे जीवन में हुई है तो आपके जीवन में भी प्रभु की योजना होगी। बोलो हालेलुया। हमने कभी सपना भी नहीं लिया कि हम कहीं और जाएंगे, लेकिन ये प्रभु की योजना है। वो नासरत से उठाकर बैतलहम में ले आया। क्यों ले आया? क्योंकि बैतलहम की भविष्यवाणी हुई थी और वो पूरी हुए बिना नहीं रह सकती थी। बोलो हालेलुया, हालेलुया। यीशु नाम को रोका गया। पौलुस बोलता है मैं कैसे भूल जाऊं, यीशु ने जो हमें सिखाया है हम वो चंगाइयों को कैसे भूल जाएं, उसने जो काम किए हैं वो हम कैसे भूल जाएं, और हम आप लोगों की बातें क्यों सुने। उसको बोल रहे यीशु का नाम मत ले, यीशु का नाम दुनिया को मत बोलो, ना यीशु का नाम लेना सिखाओ, बंद करो, और यीशु नाम के बिना जो करना कर लो, लेकिन यीशु का नाम नहीं लेना। और पौलुस ने जवाब दिया मैं कैसे कर सकता हूं, मैं बातों को कैसे भूल सकता हूं जो उसने उद्धार के काम किए हैं, मैं नहीं भूल सकता। मैं आपकी सुनूं कि उसकी सुनूं?
आज हम दुनिया के नज़र में गरीब हो सकते हैं, कमज़ोर हो सकते हैं, कोई हमारी वैल्यू नहीं हो सकती, लेकिन पौलुस बोलता है आप हमें कमज़ोर समझते हो, आप हमें दबाना चाहते हो, यीशु के नाम को दबाना चाहते हो, लेकिन जितना आप दबाओगे उतना बढ़ेगा। बोलो हालेलुया, हालेलुया। आज इस संसार के लोग भी हुक्म निकालते हैं क्रिसमस नहीं मनाना। क्यों नहीं मनाना भाई? आप अपना मनाओ, हम अपना मनाएंगे। बोलो हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि मसीह लोग क्या है, शांति को पसंद करते हैं, क्योंकि हमारे यीशु ने आज्ञा दी है कि आपने वाद विवाद नहीं करना। यदि कोई वाद विवाद करता है तो वो शैतान की ओर से है। हालेलुया। प्रभु बोलता है यदि कोई एक थप्पड़ मारे तो दूसरा गाल उसके सामने कर दे। यीशु के नाम को दबाया जा रहा है। जितना ही बोला गया था उससे ज्यादा ही yishu masih का जन्मदिन मनाया जा रहा है। आप रोक नहीं सकते, कोई नहीं रोक सकता। शुरू से रोका जा रहा है। यीशु को चेलों को बोला गया कि यीशु का नाम का प्रचार मत करो। आज हमें भी रोका जाता है। अब लोगों को इकट्ठा मत करो, खाना मत खिलाओ, लंगर मत करो, कहीं और चले जाओ, शहर में नहीं रह सकते, गांव में नहीं रह सकते। लेकिन प्रभु जो हमारा जंगल बियाबान में भी हमारे लिए मुहैया करता है, वो प्रभु जो अंधकार में वो आग की लाइट चला देता है, वो हमारे आगे आगे जितना अंधकार लोग हमें निकाल रहे हैं, लेकिन प्रभु बोलता मैं तेरे साथ हूँ, मत डर, छोटे झुंड मत डर, मैं तेरे साथ हूँ। चाहे तू जंगल में चले जाए, चाहे तू शहर से बाहर चले जाए, चाहे तू गांव से बाहर चले जाए, मैं तेरे साथ हूँ, मत डर। आज हमें डरने की जरूरत नहीं है। प्रभु हमारे लिए मुहैया कर रहा है, बोलता है मैं तेरे लिए सप्लाई करूंगा। आज हमें किसकी ओर देखने की जरूरत है? पहाड़ों की ओर, स्वर्ग की ओर। आज प्रभु yishu masih पर विश्वास करें, क्योंकि उसके महिमा के लिए हम सब इकट्ठे हुए हैं। सिर्फ हमारे ना हमारी महिमा नहीं, सिर्फ yishu masih के नाम की महिमा होने चाहिए। बोलो हालेलुया, हालेलुया। और जो जो भी बातें पास्टर जी ने, जो जो आपको वचन दिए जाते हैं, उनको रिसीव करें और आपके जीवन में पूरे हुए नहीं रह सकता। Hallelujah, thank you Jesus.